Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ DERMDOC का ANTI DANDRUFF SCALP। इससे पहले आप मेरे कमेंट बॉक्स में आकर मुझे आ, सवाल पे सवाल पूछो, इससे पहले ही मैं इसी वीडियो में आपके सारे आ, सवालों के जवाब देने वाली हूँ। ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको मुझे कमेंट करके कुछ पूछने की। लेकिन हाँ, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और करें सब्सक्राइब। प्लस कमेंट करके मुझे आप इतना बता सकते हो कि आज का वीडियो जो है, आज का रिव्यू जो है वो आपको अच्छा लगा है या नहीं लगा है और आपने इसको यूज़ किया है या नहीं किया है। अगर आप इसको ख़रीद के पछता रहे हो तो ऐसा कुछ नहीं है डियर, मैं आपको इसके बारे में सारी डिटेल्स देने वाली हूँ। और अगर आप सोच रहे हो कि इस प्रोडक्ट को आपने ख़रीद के अपना पैसा, अपना टाइम, अपना दिमाग ख़राब किया है तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आज मैं आपके साथ DERMDOC ब्रांड का ANTI DANDRUFF SCALP lotion के बारे में रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। इसके बारे में सारी की सारी डिटेल्स आपको देने वाली हूँ। शुरू से लेके एंड तक मेरे साथ इसका कैसा एक्सपीरियंस रहा है ये मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और आई एम डेफिनेटली श्योर कि आप इस वीडियो के बाद आप श्योर हो जाओगे कि इस प्रोडक्ट को लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। इसकी पैकेजिंग की अगर हम बात करेंगे तो ये पैकेजिंग में ना एकदम से मेडिकेटेड लगता है, बहुत ही अच्छी वाली पैकेजिंग है, अच्छी वाली फीलिंग आती है। इसको देखकर ऐसा लगता है कि ये हमें किसी डॉक्टर ने रिकमेंड किया है। पैकेजिंग इसकी कुछ इस तरीके के प्लास्टिक वाले बॉटल में आती है। क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी है, पंप वाली पैकेजिंग में आता है। और ये है DERMDOC anti dandruff scalp lotion with ZPTO। इसकी क्वांटिटी जो है 120 ml है। ये क्लेम करता है कि ये आपके dandruff को ख़त्म करता है, प्लस ये आपके हेयर फॉल को भी कंट्रोल करता है। हमारे बालों में ना एंटी फंगल होने की वजह से जो dandruff की शुरुआत होती है ये उसको भी कंट्रोल करने में हेल्प करता है। ये पैराबेन फ्री है, सल्फेट फ्री है, क्वालिटी फ्री है, जो कि ये जानवरों पर टेस्ट करके इस प्रोडक्ट को नहीं बनाया गया है। तो इसकी शेल्फ लाइफ है टू इयर्स और इसकी प्राइस है टू सेवेंटी फाइव रुपीज़। लेकिन मुझे ये अच्छे खासे डिस्काउंट में मिला है। और प्लस इन इस DERMDOC के मैंने दो प्रोडक्ट्स ऑर्डर किए थे। इसके बाद DERMDOC की तरफ से मुझे एक प्रोडक्ट जो है वो फ्री में गिफ्ट मिला हुआ है, जो कि अंडर आई सीरम है। इसका टेक्सचर जो है वो डेफिनेटली वाटरी है, एकदम एक लाइक uh, हमारी स्किन पर जो हम सीरम्स यूज़ करते हैं, वाटरी जो सीरम्स हमारे होते हैं उस तरीके का इसका टेक्सचर होता है। कूलिंग इफेक्ट देता है इसको अप्लाई करने के बाद। हर प्रोडक्ट का यूज़ करने का ना हर किसी का तरीक़ा जो है वो अलग अलग होता है। अगर आप किसी भी प्रोडक्ट को अच्छे तरीके से यूज़ करते हो तो उसका रिजल्ट आपको डेफिनेटली मिलता है। दूसरी बात, अगर आप कोई प्रोडक्ट मार्केट से ख़रीद रहे हो, अगर उसमें इंग्रेडिएंट्स अच्छे हो, नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हो, कोई केमिकल वगैरह कुछ भी ना हो, उसको यूज़ करते हो तो आपको डेफिनेटली उसके अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन थोड़ा सा टाइम लगता है और उसको यूज़ करने का तरीका भी थोड़ा सा अलग होता है। तो ज़्यादा मैं आपके साथ बकबक नहीं करूँगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, इस प्रोडक्ट को मैंने पर्पल से ख़रीदा हुआ है। आ, इसका मैंने अनबॉक्सिंग रिव्यू आपके साथ छोटे से वीडियो के साथ शेयर किया था। इसको ख़रीदने के बाद मैंने इसको तीन से चार बार यूज़ किया है, मतलब दो हफ्ते मैंने दो हफ्ते से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। हफ्ते में दो बार यूज़ करने का इसका आ, रूल है। सबसे पहले जान लेते हैं कि ये आ, किस तरीके की पैकेजिंग में आता है। देखो, पैकेजिंग हमें आ, हमारे लिए मायने नहीं रखता है। पैकेजिंग जैसी भी हो, हमें मतलब होता है हमारे प्रोडक्ट से। इस तरीके के कार्डबोर्ड बॉक्स में आपको ये प्रोडक्ट जो है वो रिसीव होता है और ये पूरा का पूरा सील किया हुआ आपको मिलता है। तरीके का आपको एक बॉटल रिसीव होगा जो कि इस तरीके के पंप वाले पैकेजिंग में आपको रिसीव होता है। अगर ये मुझे अच्छा रिजल्ट नहीं देता है तो मैं सिर्फ अपने किसी और प्रोडक्ट के वीडियो में सिर्फ इतना बोलूँगी कि इस ये प्रोडक्ट मुझे अच्छा नहीं लगा, इसको मत बाय कीजिए। लेकिन मैं आपको ये बोलूँगी कि आप इसको ज़रूर बाय कीजिए, ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। मैंने बहुत सारी कोशिश की, बहुत सारे आ, मैंने प्रोडक्ट्स यूज़ किए, बहुत सारे शैम्पूज़ मैंने यूज़ किए, कुछ दिन रहता था और फिर चला जाता था, फिर आता था, फिर जाता था। मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में थी, मुझे बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब हो रहा था मेरा कि मैं dandruff का करूँ क्या। मैं dandruff की वजह से ना मैं अपने आ, वीडियोस भी शूट नहीं कर पा रही थी, आ, मुझे itching हो रही थी, मेरा हेयर लॉस हो रहा था। प्लस मैं अपना हेयर कट वीडियो भी आपके साथ शेयर करना चाहती थी जो कि मैं नहीं कर पाती थी, लेकिन इसको यूज़ करने के बाद ही मैंने अपना हेयर कट वीडियो शेयर किया है। अगर आप कुछ घर बैठे कुछ अपनी प्रॉब्लम का सलूशन ढूंढ रहे हो तो मैं आपको बता दूँ ये dandruff के प्रॉब्लम का सलूशन है। जी हाँ, हंड्रेड परसेंट ये आपके dandruff के प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। सबसे अच्छी बात है कि इस टाइम पर ना आप घर बैठे अपना dandruff का प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व कर सकते हो। दूसरी बात, इसको यूज़ करने से ना अब ना ही आपका हेयर फॉल होगा और ना ही आपके हेयर डैमेज होंगे। तीसरी बात, इसको यूज़ करने का तरीक़ा आप सबसे अच्छे से समझ लो। इसको यूज़ करने से पहले मेरे बालों की क्या हालत थी, मेरे scalp की क्या हालत थी, हालत थी, ये मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगी। ये देखिए, इतना ख़तरनाक वाला dandruff मुझे था। इस प्रोडक्ट पर मेंशन किया हुआ है कि आपको इसको हफ्ते में सिर्फ और सिर्फ दो बार यूज़ करना है। तो मैंने सोचा कि एक बार में हमारा क्या हो सकता है, मतलब जिस दिन मैं नहाई उस दिन मुझे बिल्कुल भी dandruff मेरे scalp पे नज़र नहीं आया, लेकिन हाँ दूसरे दिन मेरा जो dandruff है वो वापस चला आया। इसके बाद मैं बहुत ज़्यादा उदास हो गई। हेयर कट का जो वीडियो है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। मेरा dandruff बिल्कुल भी नहीं जाता था, मेरा dandruff इस तरीके से बुरी तरीके से नज़र आता था, मैं आपको क्या बताऊं यार, बहुत बुरी तरीके से मेरा dandruff जो है वो सामने तक आने लगा, यहाँ यहाँ तक आने लगा था, यहाँ तक। तो आप बताओ मैं कैसे अपना हेयर कट वीडियो आपके साथ शेयर करूं। जब मैंने दूसरी बार इस प्रोडक्ट को अप्लाई किया तब भी मैंने वीडियो शूट किया, क्योंकि मुझे ख़ुद भी देखना था और मेरी ऑडियंस जो है, जो मुझ पर ट्रस्ट करते हैं, मैंने उनको दिखाने के लिए मैंने दोबारा वीडियो शूट किया। जब मैं इसको दोबारा अप्लाई कर रही थी तब का भी वीडियो मैंने शूट करके रखा हुआ था, आप देख सकते हो। इस, इस टाइम पर मैंने दूसरी बार इस scalp lotion, इस dandruff के लोशन को अप्लाई किया। मैं अपने आप पर डिपेंड होना चाहती थी, मैं अपने आप का एक्सपीरियंस करना चाहती थी। मुझे इतना तो पता है जब हमें dandruff होता है तब जो है हमारे कोम क्लीन होना चाहिए, हमारा टॉवल क्लीन होना चाहिए, हमारे कपड़े जो है यूज़ किए हुए, हमारे हेयर बैंड्स तक हमें क्लीन करना पड़ता है।
देखो, यही प्रोडक्ट ही नहीं, अगर हम हमारे dandruff के लिए कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो हमें आ, कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है। जिन जिन बातों का मैंने ध्यान रखा है आपको भी उन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। मैंने पहली बार अपना हेयर वॉश किया था, इसके बाद तुरंत ही मैंने अपने सारे घर के कोम्स लिए, सिर्फ मेरे ही नहीं, मैंने अपने पूरे के पूरे घर के कोम जो है उनको अच्छे से वॉश किया, कोम को वॉश किया। इसके बाद मैंने अपने टॉवल्स वॉश किए, इसके बाद मैंने अपने हेयर बैंड तक का वॉश कर लिया। प्रोडक्ट को यूज़ कैसे करना है ये भी मैं आपको बता देती हूँ। इस प्रोडक्ट को आपको रात को सोने से पहले अप्लाई करना है, कुछ इस तरीके से अप्लाई करना है। इसके बाद आपको इसको रात भर के लिए ऐसे ही अपने scalp पर छोड़ देना है। मॉर्निंग में आपको किसी भी हर्बल शैम्पू से अपना हेयर वॉश करना है, आपको केमिकल फ्री शैम्पू से अपना हेयर वॉश करना है। इसको हफ्ते में दो बार यूज़ करना है, ध्यान रखें। इसको इसको यूज़ करने के बाद आपको करंटली अपने पूरे घर के कोम को वॉश करना है, आपको अपने टॉवल्स वॉश करने हैं और आपको अपना सेपरेट कोम रखना है। देखा जाए तो मेरे लिए ये एक्सपेंसिव प्रोडक्ट ही मैं आपको बोलूँगी, लेकिन इस प्रोडक्ट के हिसाब से ना इसके इसकी जो प्राइस है वो बराबर है। हमारे लिए ना दस बीस रुपये भी बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं, तो इसीलिए मैंने सोचा इतना महंगा प्रोडक्ट है, कमेंट्स अच्छे हैं पर्पल पर, फिर इसने वर्क क्यों क्यों नहीं किया। तब मेरे दिमाग की बत्ती जली और मैंने सोचा कि मुझे मेरे सारे के सारे कोम्स और सारे के सारे टॉवल्स वॉश करते जाने हैं। डेली के डेली मैंने अपने कोम्स और टॉवल अपने वॉश किए। इसके बाद मैंने इसको हफ्ते में दो बार यूज़ किया, मुझे इसका रिजल्ट इतना अच्छा नहीं मिला। जब दूसरा वीक शुरू हुआ, जब मैंने दूसरे वीक में इसको तीसरी और चौथी बार यूज़ किया और मैं बहुत ज़्यादा खुश होने लगी, मेरा dandruff ऑलमोस्ट रिमूव हो चुका है। अगर आप सोच रहे हो कि इस प्रोडक्ट को ख़रीदना चाहिए कि नहीं, तो मैं आपको बोलूँगी कि आप ये प्रोडक्ट आँख बंद करके ख़रीद सकते हो। ऑल ऑल स्किन टाइप्स के लिए है, scalp के भी बहुत अलग अलग टाइप्स होते हैं, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। जो भी dandruff से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, बहुत कुछ यूज़ करके थक चुके हैं, तो आप इसको ज़रूर यूज़ करें। एक और बात मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग चीटिंग करते हैं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कोई भी प्रोडक्ट हो, उनका जो प्रॉब्लम है वो ज़रा सा भी उनको ख़त्म होने लगता है ना, तो वो प्रोडक्ट को प्रोडक्ट को ना यूज़ करना तो दूर की बात है, वो पलट के भी नहीं देखते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको पूरा का पूरा एक बॉटल जो है वो हफ्ते में दो बार यूज़ करके ख़त्म करना है। ये प्रोडक्ट जो है लड़के और लड़कियाँ दोनों यूज़ कर सकते हैं। क्वान्टिटी आप अपने scalp के हिसाब से ही लिए, ज़्यादा भर भर के आपको यूज़ करना नहीं है और ना ही आपको कम से कम यूज़ करना है। आपको अपने scalp के हिसाब से ही इसको यूज़ करना है और इसकी क्वांटिटी भी हमें ज़्यादा नहीं लगती। वाटरी टेक्सचर में होता है तो ये आपके scalp में इजीली अप्लाई हो जाता है। तो इस प्रोडक्ट को मैं बिग थम्स अप देना चाहूँगी क्योंकि इसने मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प की है। आई होप ये आपके लिए भी अच्छा रहा होगा। अगर किसी ने यूज़ किया है तो प्लीज़ कमेंट करिए और बताइए कि आपके लिए ये कैसा रहा है, ताकि जो मेरे व्यूअर्स हैं वो भी देख पाएँ कि ये प्रोडक्ट उनके लिए कैसा रहा है। आपको डाउट है कि इस प्रोडक्ट से आपके बाल झड़ेंगे, तो जी नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरे बाल बिल्कुल भी नहीं झड़े। ये था इस प्रोडक्ट के बारे में मेरा खुद का एक्सपीरियंस, इसीलिए इसको मैंने आपके साथ शेयर किया है। अगर ये मेरे लिए अच्छा नहीं होता, अगर ये मेरे scalp पर काम नहीं करता, वेस्ट होता, तो मैं आपके साथ इसका रिव्यू बिल्कुल भी नहीं शेयर करती। ट्रस्ट मी गाइस, मैं ऐसे प्रोडक्ट्स आपके साथ शेयर नहीं करती हूँ जो मेरे लिए अच्छे नहीं होते हैं। अब वीडियो में ही आपकी सारे डाउट्स क्लियर करने वाली हूँ। क्या ये आपके dandruff को पक्का रिमूव करेगा? तो जी हाँ, ये आपके dandruff को पक्का रिमूव करेगा।
दूसरा डाउट, क्या इसको यूज़ करने से हेयर फॉल होता है, बाल झड़ते हैं? तो जी नहीं, आपके बाल नहीं झड़ेंगे। देखो dandruff अगर हमें नया नया होता है तो हमें फट से क्या करना चाहिए, जैसे कि मैंने आपको बताया ही है, आपको अपने टॉवल्स वॉश करने चाहिए, अपने कोम शेयर कर शेयर वाह, आपको अपने कोम जो है वॉश करने चाहिए, आपको अपना हेयर बैंड वॉश करना चाहिए। जिन चीज़ों को आप पानी में डिप नहीं कर सकते उस पर आप थोड़ा सा सैनिटाइज़ कर सकते हो, या फिर इससे भी अच्छा ऑप्शन मैं आपको दे रही हूँ, अगर आप किसी भी अपने बालों की चीज़ को, हेयर क्लिप्स हो या फिर टाई बैंड्स वगैरह हो, टाई हो, हेयर बैंड टाई हो, जिसको आप पानी में नहीं डाल सकते, जिसको आप नहीं धो सकते, उन चीज़ों को आप अपने ना छत पर धूप में रख सकते हो, जिसकी वजह से धूप की वजह से ना सारे के सारे जो फंगल इन्फेक्शंस है, बैक्टीरिया वगैरह है, वो मर जाते हैं, वो किल हो जाते हैं। तो बहुत ही मज़े की टिप्स मैंने आपको दी है। आपको dandruff ना भी होना, आप कुछ कुछ दिन में एक बार, थोड़े थोड़े दिन में एक बार आप अपने हेयर प्रोडक्ट्स जो है, हेयर बैंड्स हैं, हेयर क्लिप्स हैं, जो भी हैं, आप उनको धूप में ज़रूर रखा करें। इसके बाद आपको अपने बालों में कोई भी शिकायत नज़र नहीं आएगी, आपको ये ना प्रोडक्ट्स भी ख़रीदने की नौबत ही नहीं आएगी। आप मेरी ये एक बात पर फॉलो कर लो, आपको किसी ने इसका आ, आपको शायद पूरे यूट्यूब पर आपको किसी ने ये बात नहीं बताई होगी, जी हाँ नहीं दिखाई होगी, मैंने नहीं देखा, मैंने कहीं से नहीं सुना, मैंने ख़ुद अपना दिमाग लगाया। इसके बाद मुझे समझ में आया कि हमारा बालों का जितना भी प्रोडक्ट हम अपना हमारा हेयर वॉश तो कर ही लेते हैं, लेकिन हमारे हेयर बैंड्स, हमारे हेयर क्लिप्स, हमारे टाई बैंड्स, हमारी टाई वगैरह जो होती है, हमारे कांटे वगैरह जो भी होते हैं, क्लिप्स होते हैं, उनको हम वॉश नहीं करते, जिसकी वजह से हमारे बालों में ना इन्फेक्शन की शुरुआत हो जाती है। तो आपको क्या करना चाहिए, अपनी सारी चीज़ें जो आप धुल सकते हो उनको आप धुल लो, जिनको आप नहीं धुल सकते वो आप धूप में रख लो, धूप में भी नहीं रखना चाहते थोड़ा सा सैनिटाइज़ कर लो। ट्रस्ट मी गाइस, आप ये एक चीज़ यूज़ कर लो, अगर आपको dandruff नहीं भी है ना तो आप ये चीज़ें ज़रूर इस्तेमाल करें। ये टिप्स जो है वो आप इन टिप्स को ज़रूर फॉलो करें। अगर आपको मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, आज के वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला हो, तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। जो भी dandruff से बहुत ज़्यादा हद तक परेशान है आप उनके साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हो, अगर आप चाहो तो कर सकते हो। तो या अगर आपकी कोई आ, फरमाइश हो या फिर आपकी कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हो, मैं आपको आपके कमेंट का रिप्लाई भी करूंगी, प्लस मैं आपके लिए एक वीडियो ज़रूर शेयर करूंगी डिटेल्स के साथ। चलो वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको अपनी हालत के बारे में बता देती हूँ। आपको मेरा आज ना फेस थोड़ा सा डल, मतलब बहुत ज़्यादा डलनेस लग रही होगी, बहुत ज़्यादा थकान लग रही होगी। तो जी हाँ, मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ ऑलरेडी, मुझे बहुत ज़्यादा तगड़ी वाली भूख लग रही है और बहुत ख़तरनाक वाली नींद आ रही है। तो मैं आ, आपको बता दूं कि मेरा जो मेंटेनेंस ना डेली का रूटीन का जो मेंटेनेंस होता है, चाहे वो खाने का हो, चाहे वो सोने का हो, चाहे वो कोई भी रूटीन हो, वो आ, आजकल सही नहीं चल रहा है। थोड़ा सा टाइमिंग ना नीचे ऊपर हो चुकी है, काम ज़्यादा हो चुका है, इसीलिए जैसे ही पता नहीं यार कब मतलब कब मुझे सुकून मिलेगा मुझे पता नहीं है। काम ज़्यादा होने की वजह से आपको मेरी ये हालत लग रही है। मे बी कुछ दिन के बाद मैं ठीक हो जाऊँ, इसके बाद आपको मैं एक्टिव लगूंगी। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगा तो चलो मिलती हूँ मैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए getting to a good lifestyle and change your life. Bye bye guys.